नमस्कार, मैं हूँ देवनाथ पांडे और आप देख रहे हैं Parliamentary Business. पिछले 14 दिन से लगातार देखने को मिल रहा है पेट्रोल और डीजल के दाम लगातार बढ़ते ही जा रहे हैं और अब आलम यह हो चुका है कि कहीं ना कहीं जो आम लोग हैं उनको बहुत ज़्यादा परेशानियाँ उठानी पड़ रही हैं। इन्हीं मुद्दों पर बातचीत करने के लिए हमारे साथ मौजूद हैं पंडित Jagdish Sharma, जो कि कांग्रेस के नेता हैं और राहुल प्रियंका गांधी सेना के अध्यक्ष भी हैं। सर, स्वागत है आपका Parliamentary Business में। लगातार देखा जा रहा है 14 दिन हो गया और इसी तरह से लगातार 5 पैसे 10 पैसे कुल मिलाकर देखा जाए तो अब 8 से 7 रुपए के आसपास पेट्रोल हो गया और 8 रुपए से ज़्यादा डीजल के दामों में बढ़ोतरी देखने को मिली है। तो ये अब कहीं ना कहीं आम आदमी जो है वो और ज़्यादा परेशान होता दिखाई दे रहा है।
मैं समझता हूँ आज पिछले छः सात साल से मैं देख रहा हूँ पूरे भारत पर संकट है। कहीं corona मार रहा है, कहीं पेट्रोल डीजल मार रहा है, कहीं भूखमारी, कहीं लाचारी, कहीं बेरोजगारी। हर आदमी परेशान है। अब तो नेपाल, चाइना, पाकिस्तान भी हमें धमका रहे हैं क्योंकि हम महाशक्ति बन गए हैं। सही बात तो है कि ये जो हमारे जो प्रधानमंत्री जी हैं नरेंद्र मोदी जी, इनकी कोई भी वीडियो उठाकर देखिए, जब ये प्रधानमंत्री नहीं थे पहले की, हर वीडियो में जो जो इन्होंने कहा वो उल्टा इनके ऊपर पड़ रहा है। कितना शोर मचाते थे, दस रुपये पेट्रोल बढ़ जाता था। तो मुझे याद है हमारे देश के प्रधानमंत्री, कांग्रेस के प्रधानमंत्री मनमोहन सिंह जी, जब एक सौ बीस रुपये कच्चा तेल था तो उस वक्त हम यहाँ अपनी जनता को पचपन और साठ रुपये देते थे और उस पर भी ये सरकार चिल्लाते थे, विपक्ष वाले, मोदी साहब बड़ा शोर मचाते, हंगामा कर देते थे। आज कहाँ गए? बिल्कुल चुप हैं। उनको सोचना चाहिए इस दौर में, संकट के दौर में, corona के दौर में पूरे देशों में सस्ता पेट्रोल कर दिया है और जहाँ से पेट्रोल हम लाते हैं वहाँ सुने माता फ्री आ रहा, साथ में कुछ पैसे भी मिल रहे हैं। जिस देश हम पाकिस्तान का रोना रोते हैं सारे मीडिया में कि पाकिस्तान मर रहा, पाकिस्तान डूब रहा है, वहाँ परेशानी है, उस पाकिस्तान ने भी सात आठ रुपये लीटर पेट्रोल कम कर दिया है।
एक सवाल और उठ रहा है कि लगातार जब कच्चे तेल की कीमतों में गिरावट भी होती है तो एक बार जो दाम बढ़ जाते हैं वो कम होते नहीं दिखाई देते। आज कच्चे तेल की कीमतों में इजाफा करने की बात कही जा रही है, लेकिन सवाल वही उठ रहा है कि जब घटता है कच्चे तेल का दाम तब उस समय कम नहीं होता, मतलब आम आदमी के ऊपर बोझ लगातार बढ़ता जा रहा है।
बस यही तो बताना चाह रहा था कि हमारे टाइम में घटे भी बढ़े भी, हमारी तो किस्मत ऐसी रही कि हमेशा बढ़े ही। एक सौ बीस रुपये कच्चा तेल खरीद कर हमने साठ रुपये दिया, पचपन रुपये दिया, और आज तो सुनी मारा फ्री मिल रहा है तो भी ये हालात हैं। सरकार को सोचना चाहिए, सरकार की कोई नीति ठीक नहीं है और नीयत भी ठीक नहीं है, उनको तो लूटना है। मैं समझता हूँ जो चर्चा देश में चल रही है, रिलायंस के भंडार भर दिए गए हैं, अडानी के भंडार भर दिए गए हैं, जो जो सरकार के टच में सबके भंडार भर दिए हैं, पर हमारे साहब ने डीजल पेट्रोल नहीं खरीदा। ये भगवान जाने क्यों क्यों सस्ता नहीं दे रहे हैं। अगर आज के टाइम में ये दस बीस रुपये सस्ता भी कर देते बढ़ाने के बजाय, तो देश की जनता को बहुत राहत मिलती, किसान को, मजदूर को, जो जो इंडस्ट्रीज़ को बड़ा फ़ायदा मिलता। पर नहीं, जब देश में पेट्रोल और डीजल के रेट बढ़ते हैं ना, तो महंगाई भी साथ साथ बढ़ती है। या तो corona पर कोई खेल हो रहा है या corona है नहीं। मैंने अपने दोस्तों से पूछा, भाई आप क्या corona से कोई मरा? आप भी कहीं पूछिए, कोई मरा नहीं है, पर बाप बेटे से बात नहीं कर पा रहा है। आस पड़ोस में लोगों को ऐसे देख के कहते हैं हट जाइए, दूर हट जाइए, जैसे कोई डायरेक्ट यमराज आ गया हो।
आपने कहा corona पे खेल हो रहा है, तो किस तरह का खेल हो रहा है आपके हिसाब?
भाई कुछ समझ में नहीं आ रहा पूरे देश में कौन खेल कर रहा है, क्या कर रहा है। corona का इतना बड़ा भय कर दिया है कि लोग जबरदस्ती दवाई खा खा के बीमार हो रहे हैं।
तो साफ तौर से लगातार जिस तरह से पेट्रोल और डीजल के दाम में इजाफा देखने को मिल रहा है, उसको लेकर Jagdish Sharma जी का साफ तौर से यही कहना है कि सरकार का फेल्योर जो साफ तौर से अब सामने लगातार आता हुआ दिखाई दे रहा है, जिसमें कहीं ना कहीं सुधार करने की ज़रूरत है। कैमरामैन प्रदीप रावत के साथ देवनाथ पांडे, Parliamentary Business, दिल्ली।